याईज वैलकम टो आफ़ चैनल पीरोसकार इंजिनियर आज की वीडियो में बताऊंगा कि जो याईज वीडियो का लाइक जुरूर करें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें तो दरसल लौन एक्रिमेंट नंबर के उता है वो मैं आपको बताऊंगा तो लौन एक्रिमेंट नंबर जैसे आपने जो लोन डी होता है उसके बारे में वो बताता है उसकी डीटेल बताता जैसे अगर आप उसकी वैल डीटी जानना चाहते है कि लोन कब से कब तक है और आपके जो मंतली इंस्टोल्मेंट है जो आपके अकाउंट से जो पैसे कटेंगे वो कितना है वो आपको पे करना पड़ेगा वो आप लोन अकाउंट नंबर की मदश से जान पाऊंगे और अगर आप यह भी जानना चाहते हैं कि जो आपने को इंटरस्ट कितना पड़ेगा तो आप इस लोन अकाउंट नंबर को डालोगे तो आप अपने अकाउंट की सारी डीटेल चेक कर पाऊंगे तो एक तरह से लोन अकाउंट नंबर होता है तो इसके मद करते हैं इस वीडियो को तो अगर आप इसके बारे में जाना जाते हैं लोन अकाउंट या अग्रिमेंट नंबर के बारे में तो आप कैसे जान सकते हैं तो तरसर हर मत आपके जो बैंक है वह आपको एक मैसेज सेंड करते हैं आपकी जो इस्टोल्मेंट होती है जो लोन की उसके बारे में तो उस मैसेज में आपको रिजिस्टर मोबाइल नमबर में वो मैसेज सेंड करता है तो आपको उस मैसेज में लोन अग्रिमेंट और अकाउंट नमबर के बारे में भी बताया जाता है तो वहां से भी आप इस नमबर के बारे में जान सकते हो और आप बहुत स आपने लोन आकाउंट नमबर के बारे में जान पाओगे अगर आप जो नेट पैकिंग यूज करते हैं आपने जो बैंक है तो वहां पे आपको क्या करना पड़ेगा वहां पे अपने आईडी को लोगिन करना है और वहां पे जाएसे आप अपने ग्रैडिट कार्ड सेक्शन पे जाओगे तो वहां पे आप देख सकते हो लोन आकाउंट नमबर का ओप्शन देखेगा तो वहां से आप एजिली आपने जो सारी डिटेल है वो जान पाओगे अपने लोन आकाउंट की तो इस तरह से भी आप अपने लोन आकाउंट नमबर को जान पाओगे अधर आई गया है तो वो आपसे कुछ डिटेल मांगे के लिए आपके अकाउंट की वो इसके बाद वो आपको नमबर बता देंगे तो यह कुछ मैधर जिन से आप लोग अकाउंट नमबर जान सकते हूं अगर कोई प्रॉपलम आ रही है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं ह हम आपके हर पॉपलम को सॉल्फ जूरूर करेंगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें विरोजगार इंजिनेर को